And very warm welcome to TV Ka Pataka, your one stop destination for all entertainment news. Well दोस्तों, आखिर क्यों Reeva के सामने होते हुए सभी को दे रहा है ishan इम्पोर्टेंस? क्यों Reeva के साथ कर रहा है ishan ऐसा बर्ताव जैसे वो जानता ही नहीं उसे कौन है? वेल, दोस्तों, कहानी में एक बहुत ही बड़ा और दिलचस्प ट्विस्ट आने वाला है, जिसके बारे में आज के इस खास वीडियो में हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हमारे आज के इस लेटेस्ट वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं Ghum hai kisi ke pyaar mein से जुड़ी हुई सबसे बड़ी अपडेट के बारे में। वेल, हाल ही में लेटेस्ट प्रोमो रिलीज हुआ है जिसमें ये दिखाया गया कि Reeva किस तरीके से ishan को देखते ही सब कुछ पुराना भुला चुकी हो, इस तरीके से उसे गले लगा लेती है। लेकिन ishan, ishan ऐसे बिहेव करता है जैसे कि वो कोई अनजान लड़की है। वो जैसे ही उसके गले लगने की कोशिश करती है और अपने कदम आगे बढ़ाती है, ishan तुरंत अपना हाथ आगे करके उसे वहीं के वहीं रोक देता है और कहता है, प्लीज़ ये कॉलेज है, यहाँ पे तमीज़ से बर्ताव कीजिए और इस वक्त मैं कुछ और ख़ास लोगों के साथ हूँ, तो कृपया करके पर्सनल काम के लिए आप घर आइए। मैं यहाँ पे एक टीचर हूँ, प्रोफेसर हूँ, उसी की मर्यादा बनाए रखनी चाहिए। ये कहकर ishan savi का हाथ पकड़ता है और उसे लेकर वहाँ से चला जाता है। Reeva ये देखकर जितनी हैरान होती है, उससे भी कई ज़्यादा हैरान उस वक्त savi थी, क्योंकि वो लोग पलट के चले तो गए, लेकिन ishan की आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे। ऐसे में savi को समझ ही नहीं आता कि ishan सर को हुआ क्या है, ishan इस तरीके से बिहेव क्यों कर रहा है। वेल, आपको बता दें कि ishan savi का हाथ इतने कस के पकड़ लेगा और लगातार आंखों से आंसू बहाता रहेगा कि savi को एक वक्त के बाद दर्द होने लगेगा और वो सीधा चलते चलते अपने कैबिन में आ जाएगा। कैबिन में आने के बाद भी वो savi का हाथ नहीं छोड़ेगा और कस के उसका हाथ पकड़े रखेगा। वेल, ऐसे में savi को इस बात का तो रियलाइजेशन हो जाएगा कि कुछ गलत हुआ है, ishan सर ठीक नहीं है, लेकिन उसे समझ ही नहीं आएगा कि आखिर वो करे तो क्या करे। और अचानक से जब savi पूछेगी कि ishan सर आप ठीक हैं, आपको क्या हुआ, तो ishan उसकी गोद में सर रख के फूट फूट कर रोने लगेगा। वेल, कहानी में आने वाले इस नए ट्विस्ट के बारे में जानकर आप लोगों को कितनी एक्साइटमेंट है एपिसोड देखने की, हमें कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लें।